आप सभी लिसनर्स का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम करंट अफेयर के कुछ नए क्वेश्चनों के साथ इस नए सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक दमदार करंट अफेयर बता देता हूँ। आप सभी को मालूम पड़ चुका होगा कि राफेल विमान की पहली किस्त, जिसमें पाँच विमान शामिल हैं, वे भारत आ चुके हैं। तो मैं इसके कुछ मुख्य तथ्य आपके सामने रख देता हूँ, जो कि इस प्रकार हैं। राफेल के निर्माता दसाल्ट एविएशन है, जो कि एक फ्रांसीसी कंपनी है। राफेल का कुल वजन 24,500 किलोग्राम है। इसकी टॉप स्पीड तेरह सौ नवासी किलोमीटर प्रति घंटा है। इसकी वजन ढोने की क्षमता 9500 किलोग्राम अधिकतर है। इसकी लंबाई 10.3 मीटर, ऊंचाई 5.3 मीटर है। इसकी रेंज 3700 किलोमीटर है। इसकी फ्यूल क्षमता 17,000 किलोग्राम अंदर और बाहर मिला के है। युद्ध के लिए यह गन हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें, हवा से ज़मीन पर मार करने वाली मिसाइलें अपने साथ लेके उड़ सकता है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं अब। हाल ही में किसने the India way strategy for uncertain world नामक पुस्तक लिखी? तो इसका सही आंसर देख लेते हैं। तो सही आंसर है answer number D, S Jaishankar. S Jaishankar ने the India way strategies for uncertain world नामक पुस्तक लिखी। एस जयशंकर कौन है? आप तस्वीर में उनको देख सकते हैं। इनका पूरा नाम है सुब्रमण्यम जयशंकर। इनका जन्म 15 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। वर्तमान में भारत के ये विदेश मंत्री हैं। वे जनवरी 2015 से जनवरी 2018 तक भारत सरकार के विदेश सचिव रह चुके हैं। उन्होंने विदेश सचिव के रूप में अमेरिका, चीन समेत आसियान के बेहद महत्वपूर्ण कूटनीतिक असाइनमेंट पर काम किया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस कब मनाया गया? इसका सही आंसर है आंसर नंबर सी, 28 जुलाई को। मैं आपको बता देता हूं कि विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस हर साल 28 जुलाई को मनाया जाता है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में विभिन्न प्रजाति के जीव जंतु व प्राकृतिक स्रोत और वनस्पति विलुप्त हो रहे हैं, जिनके संरक्षण के लिए और लोगों को जागरूक करने के लिए 28 जुलाई को विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ट्यूनीशिया के नए पीएम कौन बने? इसका सही आंसर देख लेते हैं। हाल ही में ट्यूनीशिया के नए PM answer number A Hichem Mechichi बने। मैं आपको बता देता हूं कि <clears throat> हाल ही में ट्यूनीशिया के आंतरिक मंत्री हिचैम मचीची को ट्यूनीशिया का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। प्रधानमंत्री पद पर उनकी नियुक्ति एलिस फक फक के स्थान पर की गई है, जिन्होंने हाल ही में मतभेदों के चलते इस्तीफा दे दिया था। अब सरकार बनाने के लिए उनके पास एक महीने का समय है। ठीक है, अब बात हो रही है ट्यूनीशिया की, ये कहाँ है? आप नक्शे में ट्यूनीशिया को देख सकते हैं। ट्यूनीशिया ट्यूनीशिया उत्तरी अफ्रीका महाद्वीप में एक अरब राष्ट्र है, जिसका अरबी भाषा में नाम टूनिस है। यह भूमध्य सागर के किनारे स्थित है। इसके पूर्व में लीबिया और पश्चिम में अल्जीरिया देश है। देश की 45% जमीन सहारा रेगिस्तान में है, जबकि बाकी तटीय जमीन खेती के लिए इस्तेमाल करी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने डेयर टू ड्रीम 2.0 प्रतियोगिता शुरू की है? हाल ही में किसने डेयर टू ड्रीम 2.0 प्रतियोगिता शुरू करी है? इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी, डीआरडीओ। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा एक नवाचार प्रतियोगिता डेयर टू ड्रीम 2.0 शुरू करी गई है। पूर्व राष्ट्रपति और प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की पांचवी पुण्यतिथि के अवसर पर प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया। डेयर टू ड्रीम 2.0 को देश के इनोवेटर्स और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए एक खुली स्पर्धा के रूप में शुरू किया गया है। ठीक है, <clears throat> अब बात हो रही है डीआरडीओ की। डीआरडीओ क्या है? रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO, defence research and development organisation, Bharat की रक्षा से जुड़े अनुसंधान कार्यों के लिए देश के अग्रणी संस्था है। यह संगठन भारतीय रक्षा मंत्रालय की एक अनुषांगिक इकाई के रूप में कार्य करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने निशुल्क मास्क वितरण योजना शुरू की? इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर है answer number A, Tamil Nadu. Tamil Nadu ने निशुल्क मास्क वितरण सेवा को चालू किया है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने कोविड 19 से निपटने में मदद के लिए सोमवार को निशुल्क मास्क वितरण योजना शुरू की। इस योजना के पहले चरण के तहत उनहत्तर लाख से अधिक परिवार को लाभ मिलेगा। सीएम पलानीस्वामी ने योजना के पहले चरण की शुरुआत करते हुए सचिवालय में पाँच लोगों को मास्क वितरित किए।
ये मास्क राशन की दुकानों के जरिए लाभार्थियों को वितरित किया जाएगा। अब चेन्नई की बात हो रही है तो चेन्नई को पहले मद्रास के नाम से जाना जाता था। यह भारत के सुदूर दक्षिण में स्थित राज्य है। तमिलनाडु की राजधानी है। कोरमंडल तट पर बसा यह शहर एक प्रमुख मेट्रोपॉलिटन और कॉस्मोपॉलिटन सिटी है। 1644 में British East India Company Chennai के तट पर आई थी और उन्होंने यहाँ सेंट जॉर्ज किले का निर्माण करवाया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने शैक्षणिक चैनल स्वयं प्रभा का ऑनलाइन उद्घाटन किया है? इसका सही आंसर है answer number A, Anandiben Patel. आप तस्वीर में उनको देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने शैक्षणिक चैनल स्वयं प्रभा का ऑनलाइन उद्घाटन किया है। बता दें कि राज्यपाल डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय की स्थापना दिवस समारोह में शिरकत की और उन्होंने ऑनलाइन उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय डॉक्टर कलाम के सपनों के अनुरूप उच्च कोटि के शोध कार्य करे। वहीं शैक्षणिक चैनल स्वयं प्रभा के विषय में उन्होंने बताया कि यह चैनल विद्यार्थियों को डिजिटल कंटेंट 24 घंटे में तीन बार शाम के चार बजे, रात के 12 बजे और सुबह 8 बजे उपलब्ध कराएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत और इंडोनेशिया के रक्षा मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? इसका सही आंसर है आंसर नंबर बी, दिल्ली। मैं आपको बता देता हूं कि भारत और इंडोनेशिया गणराज्य की रक्षा मंत्रियों के बीच संवाद आज यहां आयोजित किया गया। भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने किया, जबकि इंडोनेशिया प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व इस देश के रक्षा मंत्री जनरल प्रबोवो सुबिआंतो ने किया, जो दोनों समुद्री पड़ोसी देशों के पारस्परिक संबंधों को मजबूत करने के लिए फिलहाल भारत आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय नौसेना अकादमी के नए कमांडेंट कौन बने? भारतीय नौसेना अकादमी के नए commandant answer number C, M A Hampiholi बने। आप तस्वीर में उनको देख सकते हैं। Vice admiral M A Hampiholi A V S P N M ने भारतीय नौसेना अकादमी के कमांडेंट का पदभार ग्रहण किया है। उन्होंने vice admiral Dinesh K Tripathi A V S M N M की जगह ली है, जिन्होंने 12 जून 2019 से 27 जुलाई 2020 तक भारतीय नौसेना अकादमी के कमांडेंट के रूप में कार्य किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने किस देश को ब्रॉड गेज रेलवे इंजन सौंपे?
इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही answer answer number B, Bangladesh. भारतीय रेलवे की तरफ से बांग्लादेश को 10 ब्रॉड गेज डीजल इंजन सौंपे गए हैं। बांग्लादेश को दिए जा रहे 3300 हार्स पावर वाले W D M three D loco engine की उम्र 28 साल या उससे अधिक है। बांग्लादेश, आप बांग्लादेश को नक्शे में देख सकते हैं। मैं आपको बता देता हूं कि 1971 में पाकिस्तान से पूर्वी पाकिस्तान अलग होकर एक देश बना था जो बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश की आज़ादी में भारत का अहम योगदान था। पाकिस्तान में 1970 का चुनाव बांग्लादेश के अस्तित्व के लिए काफ़ी अहम साबित हुआ। पाकिस्तान की सेना ने आंदोलन को दबाने के लिए अत्याचार का सहारा लिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत का कौन सा बैंक दुनिया का सबसे लोकप्रिय स्टॉक बन गया है? इसका सही आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका सही आंसर है answer number C, ICICI bank. ICICI इस समय दुनिया का दूसरा सबसे लोकप्रिय स्टॉक बन गया है। आईसीआईसीआई बैंक ने पिछले 10 सालों में शानदार प्रदर्शन दिखाया है। उनसठ विश्लेषकों ने आईसीआईसीआई बैंक को ट्रैक किया है और सभी ने इसे खरीदने का सुझाव दिया है। चौंसठ विशेषज्ञों ने अलीबाबा को ट्रैक किया है, जिसमें से तिरसठ ने इसे खरीदने का सुझाव दिया है। आईसीआईसीआई बैंक के बारे में बात हो रही है तो मैं आईसीआईसीआई बैंक के बारे में कुछ बता देता हूं आपको। आईसीआईसीआई बैंक भारत की प्रमुख बैंकिंग एवं वित्तीय सेवा संस्थान है। पहले इसका नाम Industrial Credit and Investment Corporation of India था। यह भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक है। बाजार कैपिटलाइजेशन की दृष्टि से भारत के निजी क्षेत्र का यह सबसे बड़ा बैंक है। इस बैंक की भारत में दो हज़ार आठ सौ तिरासी शाखाएं हैं एवं दस हज़ार इक्कीस ए टी एम हैं। तो इसी प्रकार के करंट अफेयर्स के क्वेश्चनों को देखते रहने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you.